हेलो दोस्तों, मेरा नाम विकास है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक्स एंड ऑथर्स को डिस्कस करेंगे अगस्त मंथ के। ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी, तो एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाके इस वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो आइए फ्रेंड्स, अपना सेशन स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन।
हमारी एक ऐप है कैरियर्स क्लाउड के नाम से, जो आप प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं, इंस्टॉल करते हैं, आपके पास ऐसा पेज खुलेगा एक। उस पर आपको जाके अपनी गूगल आईडी से आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद ही जैसे ही आप लॉगिन करके अपनी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो आपको एक विंडो ऐसी दिख जाएगी। इस विंडो में आपको देखेंगे तो आपको Current Affairs का एक सेक्शन दिखेगा। यहाँ पे आपको Current Affairs, इस पर क्लिक करते ही आप हमारे Current Affairs के सेक्शन में आ जाएंगे। हमारा Current Affairs का जो सेक्शन है, जो हम आपको कोर्स प्रोवाइड करते हैं एप्लीकेशन में, बहुत अच्छा कोर्स है। आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। टू मैं आपको बता देता हूँ, ये कोर्स ऐसा है कि आपको कम से कम एक ही क्वेश्चन आप कम से कम 4 से 5 बार रिवाइज करेंगे, इतना हेल्पफुल रहने वाला है आपके लिए। देखते हैं हम आपको क्या प्रोवाइड करते हैं। हम आपको Current Affairs Hindi में प्रोवाइड कर रहे हैं और हिंदी के साथ साथ हम इंग्लिश में भी प्रोवाइड करते हैं। जो कंटेंट होता है वो भी हिंदी में लिखा होता है। पहली चीज़, हम आपको डेली Current Affairs प्रोवाइड कर रहे हैं। डेली PDF मिलेगी आपको, डेली आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में मिलेगा, ठीक है। आपको डेली के 20 क्वेश्चन मिलेंगे जिसको पढ़ के आप जिसकी अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं, और ये बहुत हेल्पफुल होता है रिवीजन में। क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे आपको Current Affairs के, Current Affairs format, question answer के फॉर्मेट में। फिर ऐसे ही आपको वीकली मिलेगा, जो आपके पूरे वीक के क्वेश्चंस, आप डेली क्वेश्चंस आपको PDF मिलेगी, उनमें से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनका आपका एक तो क्विज हुआ करेगा हर वीक। 50 क्वेश्चन का क्विज बहुत होता है आपको, 50 क्वेश्चन वीक के मतलब सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गए। उसके साथ साथ क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको हिंदी की ई बुक प्रोवाइड होगी, जिसमें आपको सारे पैराग्राफ वाइज या फिर एक क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको सारे वीक के Current Affairs मिलेंगे। ऐसे ही फिर तीसरा हम आपको प्रोवाइड करेंगे मंथली PDF। PDF आपकी हिंदी में ही होगी, आपको टॉप 100 क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे, ठीक है। जो पूरे महीने के 100 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो आपको एक PDF प्रोवाइड की जाएगी, उसमें मिलेंगे। वो आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में भी प्रोवाइड होंगे। तो आप देख रहे हैं हम आपको कितनी अच्छी चीज़, और ये आपका पूरा एक साल का कोर्स होता है। आपको दो कोर्स के ऑप्शन मिलेंगे, एक तो होगा फॉर 1 ईयर, एक होगा फॉर टू ईयर। अगर आप न्यू एस्पिरेंट हैं, आपको मतलब अभी आपने प्रिपरेशन जस्ट स्टार्ट की है, तो I will suggest आप दो साल का कोर्स परचेज करें। बट आप एक रेगुलर एस्पिरेंट है और पढ़ रहे हैं तो आप एक साल का कोर्स भी परचेज कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट थिंग इसकी बात यह है कि हम आपको अलग बैंकिंग अवेयरनेस के भी क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं। बैंक से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चंस होंगे सब इसमें हम अपना कोर्स में कवर कर देते हैं। बहुत अच्छा कंटेंट होता है, कंटेंट में आपको कोई शिकायत नहीं होगी एंड डेली अपडेट होता है, आपको डेली PDF मिलेंगी, उसकी भी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे तो हम वेरियस एग्जाम्स की PDF भी प्रोवाइड करते हैं, जो आपको आगे क्वेश्चंस, आप आगे पेपर सॉल्व करने में बहुत हेल्प मिलेगी। अब कुछ क्वेश्चंस होते हैं जैसे कि कई सारे इंपॉर्टेंट डेज हो गए महीने के, फिर बुक्स और ऑथर्स, कौन सी बुक रिलीज हुई है, कौन सी ऑथर ने क्या बुक अभी पब्लिश की है, फिर उसके बाद इंडेक्सेस हो गए, रिपोर्ट्स हो गई, ठीक है, फिर कोई फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया है या कोई योजना आई है, तो ये काफ़ी सारे टॉपिक्स होते हैं। तो ये Topic wise current affairs भी हम आपको 20 टाइप के PDF प्रोवाइड करते हैं, जिसमें 20 अलग-अलग टॉपिक्स होते हैं और ये आपको हर महीने अपडेट होती रहती हैं ये चीज़। तो सोचिए आपको कितना अच्छा क-, पैकेज मिल रहा है, कितना अच्छा कोर्स मिल रहा है, ठीक है। इसके अलावा देखो कितनी सारी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं हम आपको। इसके अलावा स्टेट Current Affairs, हर स्टेट के Current Affairs भी आपको इंडिविजुअली प्रोवाइड होते हैं इसके साथ, ठीक है। तो देखिए हम आपके लिए कितनी मेहनत कर रहे हैं, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ सब्सक्राइब बटन दबाना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। इसके अलावा आप सभी फ्रेंड्स के लिए मेरी तरफ से एक गिफ्ट, जैसे ही आप पेमेंट करने वाले होंगे हमारी एप्लीकेशन में, वहीं पर आपको नीचे एक कोड डालने का ऑप्शन मिलेगा। अगर वहां पर आप Vikas10 कोड डालते हैं तो आपको सीधा 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। सिर्फ Vikas10 आपको कोड उसमें यूज करना है एंड मेरी तरफ से आप सभी के लिए एडिशनल 10% डिस्काउंट। तो जाइए जल्दी से हमारे कोर्सेज को देखिए एंड उसको परचेज कीजिए। तो आइए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बुक है हमारी Leopard Diaries the Roseate in India. I repeat, book का नाम है Leopard Diaries the Roseate in India और ऑथर रहेंगे संजय गब्बी जी। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करेंगे एक नॉवल जो 2022 में लॉन्च की जाएगी। बुक का नाम है इन एन आइडियल वर्ल्ड और ये किसके द्वारा लिखी गई है या ऑथर कौन है? कुणाल बासु, जो कि एक बाइलिंगुअल नॉवलिस्ट है, इंग्लिश एंड बंगाली लैंग्वेज के। कुणाल बासु कहाँ से बिलोंग करते हैं? कोलकाता से, और इनके बुक आ रही है इन एन आइडियल वर्ल्ड 2022 में। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करें, बुक का नाम है a Begum and a Rani, Hazrat Mahal and Lakshmibai 1857। Important रहेगा, मार्क करके चलना। और ये लिखी किन के द्वारा गई है? रुद्रांशु मुखर्जी के द्वारा इसको ऑथर की गई। इसके साथ साथ अगर हम 1857 की बात कर रहे हैं तो मुझे ये बता दो 1857 में क्या हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सिपॉय म्यूटिनी। ठीक है, अगर मैं आपसे बात करूं 1970।
में 1976 में आपका क्या आया था? मिनी कॉन्स्टिट्यूशन है, या फिर कौन क्वेश्चन पूछा जाए तो मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कब आया था आपका? 1976 में। और कौन से अमेंडमेंट एक्ट के अंडर आया था? फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के अंडर आया था। ठीक है, तो बेगम, बेगम रानी हजरत महल एंड लक्ष्मीबाई इन 1857 के ऑथर कौन रहेंगे? Rudrangshu Mukherjee. Next, next book का नाम है the biography of a failed venture. ये आपके एक स्टार्टअप से रिलेटेड नॉवल है जो कि ऑथर की गई है प्रशांत देसाई के द्वारा। ठीक है, प्रशांत देसाई याद रखना, इनके द्वारा कौन सी बुक ऑथर की गई है? The biography of a failed venture. ठीक है, चलिए इसके साथ साथ मैं आपको ना एक एक क्वेश्चन जो आता रहेगा आपसे हिस्ट्री का भी मैं साथ साथ, या फिर कोई भी जीके का क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है उसका एक साथ साथ मैं आपको जैसे बताता हूँ। अब जैसे अगर मैं आपसे पूछूं कि फर्स्ट यूनिवर्सिटी, हिस्ट्री का ही क्वेश्चन है, फर्स्ट यूनिवर्सिटी कहाँ पे बनी थी आपकी, तो वो बनी थी कैलकाटा में। ठीक है, फर्स्ट यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूं मैं, कैलकाटा में बनी थी। नेक्स्ट, नेक्स्ट, नेक्स्ट बुक है हमारी a death in Sonagachi. A death in Sonagachi ये बुक किनके द्वारा? रिजुला दास द्वारा इनके द्वारा लिखी गई, ऑथर हैं ये इनके। नेक्स्ट, नेक्स्ट बुक काफी इंपॉर्टेंट रहेगी, मार्क करके चलना है इंडिया के डिफेंस पर्सपेक्टिव से कि Balakot air strike how India avenged Pulwama, ये बुक किनके द्वारा ऑथर की गई? मनन भट्ट के द्वारा इस बुक को ऑथर किया गया, Balakot air strike how Indian avenged Pulwama को। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट बुक का नाम है जोरा। ये एक बायोग्राफी है जो फोर एक्ट्स में लिखी जाएंगी, किनके द्वारा, ऑथर कौन रहेंगे? रितु मेनन। ठीक है, ये क्या है? अब बायोग्राफी इन फोर एक्ट्स, जोरा इनका नाम रहेगा। ये बुक पब्लिश की जाएगी स्पीकिंग टाइगर बुक्स के द्वारा। That is a biography of Padma awardee Zohra Sehgal, an Indian actress, dancer and a choreographer. और ये किनके द्वारा ऑथर की गई? श्री रितु मेनन, जो कि एक पद्मश्री अवार्डी हैं। ठीक है, रितु मेनन। नेक्स्ट, नेक्स्ट काफी इंपॉर्टेंट ऑथर रहेंगे हमारी अनुराधा रॉय। इनके द्वारा अभी रिसेंटली एक बुक लिखी गई जिसका नाम है द अर्थ स्पिनर। काफी इंपॉर्टेंट ऑथर हैं, इसी वजह से इनको याद रखना ये बुक का नाम। नेक्स्ट, नेक्स्ट अभी हमें याद रखना कि जैसे देखा आपने कि विलेजर्स को लेके जो फार्मर्स हैं, फार्मर्स को लेके काफ़ी ज़्यादा हम प्रोटेस्ट देखे गए अभी हमें इंडिया में ऑल ओवर द कंट्री, तो उससे रिलेटेड याद रखना अगर एक बुक रिलीज की गई है the story of Indian farm crisis, और उस बुक का नाम क्या है? राम राव। ठीक है, और ये ऑथर किन के द्वारा की गई? जयदीप हर्दीकर जी के द्वारा इस बुक को ऑथर करा गया। ये आपको मैं एक याद रखने का तरीका बता रहा हूँ, ठीक है। कभी ये समझो कि आपको हिस्ट्री जो अभी लड़ाई हुई उसके बारे में लिखा है, नहीं, ये सिर्फ आपको एक याद करने का तरीका बताया, क्योंकि ये फार्म क्राइसिस पे, इंडिया फार्म क्राइसिस के ऊपर ये बुक है, तो उसको याद रखने का एक ट्रिक मैंने दिया, राम राव।
नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारी बुक है द ग्रेट हिंदू सिविलाइजेशन। ये बुक द, फिर से बता रहा हूँ, द ग्रेट हिंदू सिविलाइजेशन आ जाए या फिर the great Hindu civilisation achievement neglect bias and the way forward, ये बुक किनके द्वारा लिखी गई है? पवन के वर्मा जी के द्वारा इस बुक को ऑथर किया गया है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करते हैं बुक का। ये एक ट्रायोलॉजी में ये बुक लिखी जाएगी, Lahore book one of the partition trilogy, जो कि किनके द्वारा ऑथर की गई? मनरीत सोधी सोमेश्वर के द्वारा इस बुक को ऑथर किया गया और जो पब्लिशिंग हाउस रहेगा इसका है हार्पर कॉलिंस। नेक्स्ट, नेक्स्ट है कुछ डिस्कॉर्ड नोट्स के दो वॉल्यूम अभी रिसेंटली लॉन्च की गई, volume 1 and volume 2। This is the voice of dissent in the court of last resort, Discord notes, और ये किनके द्वारा ऑथर किए गए? ये रोहिंटन एफ नरीमन जी के द्वारा इनको ऑथर किया गया, दोनों volume, volume 1 and volume 2। Next, next important mark करके चलिएगा इसको। अगर पूछा जाए जयप्रकाश नारायण की बायोग्राफी का क्या नाम है, तो वो है द ड्रीम ऑफ रेवोल्यूशन। ये तो है उनकी बायोग्राफी का नाम। अगर क्वेश्चन पूछा जाए the dream of revolution biography, किनकी बायोग्राफी है ये द ड्रीम ऑफ रेवोल्यूशन, तो ये जयप्रकाश नारायण की बायोग्राफी है। ठीक है, अगर पूछा जाए इनकी बायोग्राफी के ऑथर कौन रहेंगे, तो वो है बिमल प्रसाद एंड सुजाता प्रसाद। नेक्स्ट, एक चीज और याद रखना, जो जयपा-, जयप्रकाश नारायण है, इनको पोस्टह्यूमसली इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड जो कि द भारत रत्न है, इनको 1999 में मिला था for his individual contribution to the freedom struggle and upliftment of the poor and downtrodden. ये जन्म का हुआ था इनका बिहार में 1902 में। नेक्स्ट, नेक्स्ट बुक का नाम याद रखना डायरेक्ट की mission domination and uplift and unfinished quest. Mission domination and unfinished quest, ये किनके द्वारा ऑथर की गई? बोरिया मजूमदार एंड कुशान सरकार के द्वारा इसको ऑथर किया गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट एक बुक आपको याद रखनी है, काफी important, let's go time travelling again India's through the ages. ये बुक किनके द्वारा ऑथर की गई? सुभद्रा सेन गुप्ता, आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं, इनके द्वारा ये book let's go time travelling again आपकी ऑथर की गई। ठीक है, अगर इससे रिलेटेड ही अगर मैं आपसे हिस्ट्री का एक क्वेश्चन और पूछ लेता हूं, चलो बताओ, इंग्लिश इंडिया में किसने इंट्रोड्यूस की थी? इंग्लिश लैंग्वेज इंडिया में किस लॉर्ड के द्वारा ये लाई गई थी या इंट्रोड्यूस की गई थी? तो वो है लॉर्ड मैकुले। ठीक है, लॉर्ड मैकुले के द्वारा। अगर मैं आपसे पूछूं फर्स्ट यूनिवर्सिटी तो आई थी कैलकाटा में, लेकिन यूनिवर्सिटी को लाया कौन था, इंट्रोड्यूस किसने किया था इंडिया में फर्स्ट यूनिवर्सिटी? ये थे लॉर्ड कर्जन लाए थे 1904 में। पार्टीशन ऑफ बंगाल पार्टीशन ऑफ बंगाल में किन का हाथ था और ये पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ कब? तो याद रखना उनके लिए भी रिस्पॉन्सिबल लॉर्ड कर्जन है एंड ये पार्टीशन ऑफ बंगाल कब हुआ था? 1905 में। ठीक है, चलिए एक और बता दो, चलो बस एक और, एक और। सूरत स्प्लिट, सूरत स्प्लिट जिसको नरम गरम दल का छिड़ाव या फिर उनके बीच में जो पंगा हुआ था, लड़ाई हुई थी नरम दल और गरम दल के बीच में, ये कब हुआ था? ये हुआ था 1907 में। ठीक है, एक और बस एक और फिर एक बता दो, लखनऊ पैक्ट, लखनऊ पैक्ट ये किन के बीच में हुआ था? और एक ये आपकी जो सीट शेयरिंग होती है ना, वो हुई थी बिटवीन हिंदू एंड मुस्लिम्स के बीच में सीट शेयरिंग हो सके, और ये कब हुआ था? 1916 में। लखनऊ पैक्ट इंपॉर्टेंट, याद रखना ये चीज। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वीडियो पे आ जाइए और नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट बुक है हमारी बैटलफील्ड। बैटलफील्ड के ऑथर कौन रहेंगे? विश्राम बेडकर। नेक्स्ट, और आज की हमारी लास्ट बुक है रिफ्लेक्टिंग रिकलेक्टिंग रिकनेक्टिंग। इनको ऑथर किसके द्वारा की गई? ये फर्स्ट बुक किनके द्वारा लिखी गई? ये मतलब प्रेजेंट की गई है union ministry of information and broadcast के द्वारा, अरुण ठाकुर जो उनके मिनिस्टर हैं उनके द्वारा प्रेजेंट की गई first copy of the book reflecting recollecting reconnecting to vice president of India that is M Venkaiah Naidu sir. ठीक है, ये पब्लिश की जाएगी by publishing division India, a division of the ministry of information and broadcasting के द्वारा।
तो फ्रेंड्स ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको आज हमारी वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को मिला है तो जल्दी से जाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें। और फ्रेंड्स अगर आपको हमारे कंटेंट से रिलेटेड या फिर हमारे कोई ऐप से इशू आ रहा है, कोई भी आप आपको प्रॉब्लम है, तो आप हमारी जीमेल आईडी जो कि है support at the rate of AffairsCloud dot com या फिर हमारा number nine six double seven triple three eight six two पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एंड हमारी टीम जल्दी से जल्दी आपके इशू को रिजॉल्व करने में आपकी सहायता करेगी। So take care.